Hello everyone, I welcome you all. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एरर्स के बारे में, जो कि टॉपिक ऑफ tense की होगी, tense के टॉपिक से होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं tense की एरर को सॉल्व करना बड़ी ही ईजी वे में। हमारे सामने पहला क्वेश्चन है, I have come to know that his father has died three year three days ago. I have come to know that, यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए I have come to know जैसे ही लिखा हुआ है तो हम समझ गए हैं कि जहाँ पर सब्जेक्ट के साथ हैव का यूज़ हुआ है, मतलब कि प्रेजेंट का परफेक्ट tense है, प्रेजेंट का परफेक्ट tense है। आगे हम बढ़े, know that his father has died लिखा है। देखिए यहाँ पर भी प्रेजेंट का परफेक्ट है और यहाँ पर भी प्रेजेंट का परफेक्ट है, तो फ़र्क क्या होना चाहिए? आप कहेंगे जी फ़र्क कुछ इस प्रकार होगा कि अगर ये activity प्रेजेंट के परफेक्ट में है तो ये वाली activity तो उससे पहले ही हुई, उसके फादर तो तीन दिन पहले क्या हो चुके हैं, डेड हो चुके हैं ना, डाइट हो चुके हैं, डेड हो चुके हैं। तो आप कहेंगे कि यहाँ पर ये वाला जो tense होगा वो इस वाले tense से पहले का होगा। तो यहाँ पर आप क्या करते हैं कि जब प्रेजेंट का परफेक्ट tense आ जाता है, यहाँ पर जब प्रेजेंट का परफेक्ट आ जाता है तो बाद में जो activity होती है जो कि पहले हो चुकी है वो पास्ट के इंडेफिनिट tense पर बनती है। कौन से tense पर? पास्ट के इंडेफिनिट। तो आप कहेंगे हैज़ डाइड की जगह पर यहाँ पर हो जाएगा क्या, his father died हो जाएगा। सीधा सीधा हैज़ को आप हटा देंगे, हैज़ को हटा क्यों देंगे, आप कहेंगे कि ये बन जाएगा आपके सामने पास्ट का इंडेफिनिट tense. हम पास्ट इंडेफिनिट tense बनाने के लिए हैड को हटा देंगे। इतनी बात। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, when you find out a solution to this, इसको मैं थोड़ा नीचे कर लेता हूँ आपके सामने यहाँ पर। When you find out a solution to this you will be awarded a prize. काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखिए। देखिए क्या देख पा रहे हैं हम यहाँ पर, दो जो सेंटेंस है, जो दो क्लॉज है, दो फ्यूचर इंडेफिनिट future tense में यूज हुए हैं। यहाँ पर देखिए आप, you will find out a solution to this you will be awarded. तो आपको क्या ध्यान रखना है, एक सेंटेंस में जब दो back to back future tense आते हैं, एक ही सेंटेंस में दो back to back future tense आते हैं, तो एक सेंटेंस में दो back to back future tense का यूज़ नहीं किया जाता है। जैसे कि पहला लिखा हुआ है when you find out, यहीं पर यह गलत हो गया। यहाँ पर जब किसी सेंटेंस में लिखा हो व्हेन, या तो सेंटेंस में क्या लिखा हो व्हेन लिखा हो, या फिर लिखा हो आपके सामने as well as, as well as, या फिर आपके सामने सेंटेंस में लिखा हो अनटिल लिखा हो या आफ्टर लिखा हो, इस प्रकार के जो क्लॉज होते हैं आप उनमें विल का यूज़ नहीं करते, वो सिंपल के प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट tense में रहते हैं। तो हमारे सामने ये जो लिखा हुआ था कि when you will find out a solution, इसको आप क्या करेंगे, आप कहेंगे when you find out a solution, will को हटा देंगे, when you find out a solution to this problem you will be awarded a prize. उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि दो क्लॉज जब future tense में होते हैं जिसमें एक में when as well as या अनटिल लगा हो, उसको हम सिंपल प्रेजेंट tense में रखते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन हमारे सामने ये रहे।
इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। देखिए question number three, before the alarm had stopped ringing Nisha had telephone the police. देखिए यहाँ पर भी activity के सीक्वेंस की बात की गई है, ध्यान से समझना है हमें। Before the alarm had stopped, यहाँ पर भी हैड स्टॉप्ड है, Nisha had telephone the police. इस प्रकार के जब सेंटेंस आते हैं तो कोई भी दो सेंटेंस, जैसे कि हमने पहले भी देखा है, पहले सेंटेंस में भी दो क्लॉज जो है वो सेम सेंटेंस सेम tense में नहीं रहते। पहला सेंटेंस भी हमने इसी प्रकार का देखा था जो कि प्रेजेंट के परफेक्ट tense में था। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं ये पास्ट का परफेक्ट tense है और यहाँ पर भी ये पास्ट का परफेक्ट tense है। दो कंजिक्यूटिव क्लॉज जो कि घटनाएं जो एक के बाद एक हुई है वो दोनों सेम tense में नहीं हो सकती, मतलब उनका टाइम सेम नहीं हो सकता। सेम हो जाएगा तो फिर दोनों घटनाएं एक के बाद एक कैसे होंगी। तो देखिए पहले देखते हैं, before the alarm had stopped, alarm बंद होने से पहले निशा ने क्या कर दिया, Nisha had telephone the police. तो आप समझ गए कि दूसरा वाला जो काम है, निशा ने जो पुलिस को फ़ोन किया है वो कहीं ना कहीं पहले हुआ है। Before the alarm had stopped, जिसके पहले अलार्म बंद होता है उसके पहले निशा ने पुलिस को कॉल कर दिया। तो जो काम पास्ट में पहले हो जाता है वो पास्ट के परफेक्ट पर बनता है। जो काम पास्ट में पहले हो जाता है वो पास्ट के किस पर बनता है, परफेक्ट पर। और जो काम बाद में होता है वो पास्ट के इंडेफिनिट पर बनता है। तो अभी देखिए निशा ने कॉल पहले कर दिया तो निशा हेड तो बिल्कुल सही हुआ, लेकिन before the alarm had stopped नहीं होगा, बिफोर the alarm stopped होगा, क्योंकि यहाँ पर हेड की कोई भी ज़रूरत नहीं है, पास्ट का इंडेफिनिट tense होगा। उम्मीद करता हूँ ये बात आप समझ गए होंगे कि जब दो क्लॉज past tense में होते हैं और उनमें से जो पहले होता है वो पास्ट परफेक्ट में रहेगा और जो बाद में होगा वो पास्ट के किस में रहेगा, इंडेफिनिट में रहेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारे सामने, this is the first time, this is the first time that I see such an interesting movie. ये पहली बार है जब मैं इस प्रकार की मूवी देखी। तो आप ये कब बोलोगे, जब आप क्या, जब कोई भी काम आप कर लोगे या कोई भी काम देख लोगे तभी आप बोलोगे ये पहली बार है जब मैंने ऐसा काम किया है या मैंने ऐसा कुछ देखा है। मतलब काम वो कंप्लीट तो होना चाहिए तभी तो आप उसके बारे में कुछ बोल पाएंगे। तो बस इस प्रकार के सेंटेंस में आपको क्या रखना है कि जब भी आ जाए कि this is the first time तो आई सी, देखिए ये प्रेजेंट का इंडेफिनिट tense है, आई सी मैं देखता हूँ इस प्रकार की इंटरेस्टिंग मूवी। तो आप कहेंगे सर ये देखता हूँ नहीं होगा, ये होना चाहिए था कि मैंने इस प्रकार की इंटरेस्टिंग मूवी देखी, ये फर्स्ट टाइम है मैंने इस प्रकार की इंटरेस्टिंग मूवी देखी। तो आई सी नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा I have seen, past present का परफेक्ट tense रहेगा ये। जब आप फर्स्ट टाइम कोई भी काम करेंगे तो उसके बारे में जब आप बोलेंगे इसका मतलब काम ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, उसको प्रेजेंट के परफेक्ट tense पर होना चाहिए। तो I have seen यहाँ पर करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर गलत है, इसको यहाँ पर क्या होना चाहिए था, I have seen. आइए आगे बढ़ते हैं, बहुत आराम से करवा रहा हूँ, इतनी धीरे मैं क्वेश्चन को कभी करवाता नहीं हूँ, ये फर्स्ट टाइम है जो हम इतनी स्लोली पढ़ रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, whenever he is coming here he brings many gift for me. देखिए ही ब्रिंग्स, यहाँ पर whenever he is coming, वह जब भी यहाँ आ रहा है, ही ब्रिंग्स वह लाता है। देखिए प्रेजेंट का कौन सा tense है, इंडेफिनिट tense है। सिर्फ प्रेजेंट के इंडेफिनिट में वो सेंटेंस आते हैं जो हैबिचुअल एक्शन होते हैं, किसी भी चीज़ की हैबिट को दिखाते हैं कि वो यहाँ जब भी आता है वो ऐसा करता है। तो हैबिचुअल जो भी हमारे एक्शन है हैबिचुअल एक्शन, हैबिचुअल एक्शन का मतलब जो हैबिट है, जो काम निरंतर होते हैं, है ना, उनका कोई टाइम नहीं होता, बस वो चलते रहते हैं। तो हैबिचुअल जो भी एक्शन है वो प्रेजेंट के इंडेफिनिट tense में बनते हैं। तो यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं कि वेनेवर ही इज़ कमिंग, ये गलत हुआ। यहाँ पर होगा क्या, वेनेवर ही कम्स। वेनेवर का मतलब क्या होता है, जब भी वह आता है। तो वेनेवर, वेनेवर जब भी लग जाएगा तो आप समझ जाएंगे कि प्रेजेंट के इंडेफिनिट tense में होना चाहिए था, ही इज़ कमिंग की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं थी। तो यहाँ पर ये जो tense होगा वो क्या होगा, ही इज़ कमिंग नहीं होगा, वेनेवर ही कम्स होगा। बहुत ही आसान है, दिक्कत नहीं है कि यहाँ पर प्रेजेंट का इंडेफिनिट है, हैबिचुअल एक्शन प्रेजेंट के इंडेफिनिट में आते हैं। अगला सेंटेंस, now अ डेज मतलब इन दिनों, ही टीच इंग्लिश, वह इंग्लिश पढ़ाता है, because the teacher of English has gone on a month's leave. इन दिनों वह इंग्लिश पढ़ाता है क्योंकि जो इंग्लिश के टीचर हैं वो महीने भर की लीव पर गए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो है वो प्रेजेंट tense है और यहाँ पर लिखा है नाउ अ डेज। जब भी नाउ अ डेज आ जाता है तो इसका मतलब क्या है कि इन दिनों ये काम चल रहा है, इन दिनों ये काम चल रहा है। यहाँ पर हैबिट की कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर तो टाइम ही बोल दिया ना इन दिनों। तो जब इन दिनों की बात हो गई तो इन दिनों ये काम चल रहा है, तो ही टीच इंग्लिश नहीं होगा, ही इज़ टीचिंग इंग्लिश होगा कि इन दिनों वह इंग्लिश पढ़ा रहा है क्योंकि इंग्लिश के जो टीचर है वो छुट्टी पर गए हुए हैं। तो he is, I am sorry, he is teaching English, इस प्रकार का ये सेंटेंस बन जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया हो, क्योंकि नाउ डेज को देखते हुए हम ही इज़ टीचिंग इंग्लिश बोलेंगे। अगले सेंटेंस हमारे सामने देखिए, पहला हमारे सामने इट इज़ हाई टाइम। जैसे ही इतना फ्रेज आ जाए आपके सामने एग्जाम में इट इज़ हाई टाइम, आपको आगे कुछ नहीं सोचना है। दो स्ट्रक्चर आपको बता रहा हूँ कि it is high time, it is high time जब भी आ जाता है तब आपको क्या करना है, इट इज़ हाई टाइम के बाद जो भी फ्रेज, जो भी क्लॉज आता है वो पास्ट के इंडेफिनिट tense में आता है। इट इज़ हाई टाइम का मतलब क्या है, जब किसी भी चीज़ का समय हो गया है, है ना, जब किसी भी चीज़ का बहुत ज़्यादा समय हो जाए, जैसे कि मैंने बोला मेरे सोने का समय हो गया है, तो मैं क्या बोलूँगा, it is high time, it is high time. और इट इज़ हाई टाइम के बाद आपको हमेशा किसका यूज़ करना है, पास्ट के इंडेफिनिट tense का। तो देख लेते हैं इट इज़ हाई टाइम, ये लिखा है it is high time you are starting, ये गलत हो गया, होना क्या चाहिए था, it is high time you started. Past का इंडेफिनिट का मतलब क्या है, subject plus second form of verb, ये हमेशा हम आपको यही करना है। तो it is high time you started this business said Ram to Mahesh. Mahesh ने राम से कहा कि ये यही सही समय है कि तुम्हें ये बिजनेस स्टार्ट कर देना चाहिए या तुम ये बिजनेस स्टार्ट करते हो। तो मैंने बोला it is high time I went to bed, मेरे सोने का समय हो गया है, मतलब पास्ट का इंडेफिनिट बोलेंगे, उसका मतलब सेंस यही निकलेगा। जैसे it is high time I ate, मतलब मेरे खाने का समय हो गया है, या ये वही समय है जब मैं खाना खाता हूँ। तो आप समझ रहे होंगे जब इट इज़ हाई टाइम आ जाए तब आप क्या बोलोगे, पास्ट का इंडेफिनिट tense इसके बाद यूज़ करेंगे। आइए अगले सेंटेंस की तरफ। I will let you know as soon as I will get any news in this regard. बहुत ही आसान सेंटेंस है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्या समझाया कि दो कंसेक्यूटिव क्लॉज जो हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा है I will let you know और यहाँ पर भी लिखा है I will get, दो कंसेक्यूटिव क्लॉज future tense में आए हैं। कैसे पता चला? यहाँ पर भी विल का यूज़ हुआ है और यहाँ पर भी विल का यूज़ हुआ है। तो हमें पता है कंसेक्यूटिव क्लॉज में हम दोनों में फ्यूचर इंडेफिनिट tense यूज़ नहीं करते हैं। थोड़ी देर पहले हमने देखा जब व्हेन लग जाए, वेन एवर लग जाए, एज सून एज लग जाए, उस क्लॉज से हम विल को हटा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए एज सून एज लिखा हुआ है, तो एज सून एज के बाद वाले क्लॉज से हम विल को क्या करेंगे, हटाएंगे। यहाँ पर ये हो जाएगा, हट जाएगा। तो I will let you know, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसका मतलब क्या है कि मैं आपको बता दूंगा एज सून एज, जितनी जल्दी I will get any news in this regard, इस मामले में मुझे कोई भी जानकारी मिलते ही मैं आपको क्या कर दूंगा, इन्फॉर्म कर दूंगा या फिर मैं आपको बता दूंगा। दो कंसेक्यूटिव क्लास future tense में यूज़ नहीं करना है, जिसमें as soon as, when, whenever, until लगा हो, उससे विल को हटा देना है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगले सेंटेंस हमारे सामने, when I will cross fifty my wife will cross forty five. देखिए बड़ा ही आसान है, आप खुद सही कर देंगे। यहाँ पर भी when I will लिखा हुआ है और my wife will लिखा हुआ है, तो दोनों में विल का यूज़ हुआ है। किसमें से विल को हटाएंगे? आप कहेंगे सर उसमें से जिसमें when, whenever, as soon as लगा हुआ है। तो पहला वाला जो क्लॉज है उससे हमें किसको हटाना पड़ेगा, विल को हटाना पड़ेगा। When I cross fifty my wife will cross forty five, मतलब वही होगा कि जब मैं फिफ्टी ईयर का हूँगा मेरी वाइफ फोर्टी फाइव ईयर की हो जाएगी। लेकिन इस वाले क्लॉज में हम विल का यूज़ करते नहीं है। अगला सेंटेंस हमारे सामने, the secret of his good health lies in the fact that he is getting up early and goes to bed. देखिए इस प्रकार का इतना बड़ा सेंटेंस है, आप चाहें तो इसको इजी भी बना सकते हैं और ज़्यादा सोचेंगे तो ये डिफिकल्ट बनेगा। जैसे कि देखिए the secret of his good health lies, देखिए लाई में एस लगा हुआ है, मतलब ये जो पूरा का पूरा सेंटेंस का सब्जेक्ट है और ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, क्योंकि the secret, secret क्या है, एक सिंगुलर है। किसका सीक्रेट? उसकी गुड हेल्थ का। लाइज मतलब कि उसकी गुड हेल्थ का जो सीक्रेट है वो किस चीज़ में है, in the fact that he is getting up early, वह जल्दी उठ रहा है। गेटिंग अप अर्ली का क्या मतलब होगा, वह जल्दी उठ रहा है। और आगे आप देखेंगे क्या लिखा हुआ है, and goes to bed early, वह जल्दी उठ रहा है और जल्दी सोता है। तो यहाँ पर एक कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है। क्या देखने को मिल रहा है सर? यहाँ पर तो लिखा है एंड, एंड से दो वर्ब जुड़ी है, एक तो गेटिंग अप अर्ली और दूसरा जुड़ा है गोज टू बेड। तो आप देख पा रहे हैं एक तरफ प्रेजेंट का इंडेफिनिट tense है जबकि दूसरी तरफ प्रेजेंट का कंटिन्यूअस है, जबकि एंड से हम दोनों समान तरीके की चीज़ों को जोड़ते हैं। तो यहाँ पर क्या दिक्कत है, यहाँ पर दिक्कत है कि उसकी जो गुड हेल्थ का सीक्रेट जो है वो किस में है कि वह जल्दी उठता है और जल्दी सोता है। तो जल्दी उठता है और जल्दी सोता है, ये तो हैबिचुअल एक्शन है, ये तो उसका हैबिट को दिखा रहा है। तो हैबिचुअल जो एक्शन है वो कभी भी कंटिन्यूअस tense में नहीं आते। तो गोज टू बेड तो सही लिखा था, लेकिन he is getting up early की जगह पर क्या होना चाहिए था, ही गेट्स अप अर्ली, वह जल्दी उठता है, ही गेट्स अप अर्ली, ये इस प्रकार का हो जाएगा। यहाँ पर मैं क्लियरली लिख देता हूँ, तो यहाँ पर होना क्या चाहिए था, he gets up early, he gets up early, क्योंकि यहाँ पर ये भी प्रेजेंट का इंडेफिनिट और एंड के बाद उधर गोज टू अर्ली हो जाएगा। तो ये जो तो हमारे थे वो tense से कुछ एरर थी, दस एरर मैंने आज आपके सामने ली थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये एफर्ट पसंद आया। अगर आपको ये एफर्ट पसंद आया तो मुझे ज़रूर बताएं, मैं आगे आपके सामने इसी प्रकार एरर्स को लेकर आते रहूँगा। टॉपिक वाइज फिर से मैं tense की एरर लूँगा, लेकिन कब, जब आप बोलेंगे कि हाँ ये एफर्ट सही था। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। A lot to know, a lot to discuss. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।